Hi friends, good morning to all of you. Success point से ध्रुव शर्मा। दोस्त, आज हम लोग पढ़ेंगे हाई स्कूल के विषय विज्ञान का पहला चैप्टर। पहले वीडियो में हम लोग रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण का एक शॉर्ट वीडियो देखे थे और पढ़े थे। आज पुनः उसी को थोड़ा सा और हम विस्तृत करके पढ़ेंगे। तो दोस्त, इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और फॉलो करें और शेयर करें ताकि आपको नए से नए वीडियो मिलते रहें। दोस्त, आपका ज़्यादा समय न लेते हुए हम डायरेक्ट टॉपिक पे बढ़ेंगे। उसके बाद से हेडिंग है अपघटन अभिक्रियाएं। इस प्रकार की अभिक्रिया में किसी पदार्थ का अणु दो या दो से अधिक छोटे अणुओं या परमाणुओं में अस्थायी रूप से विभक्त हो जाता है। यह क्रिया मुख्यतः दो प्रकार से होती है। पहला है ऊष्मीय अपघटन अभिक्रिया। वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें किसी पदार्थ को गर्म करने पर दो या दो से अधिक अवयवों में टूट जाए, परंतु ठंडा करने पर पुनः मूल पदार्थ न बने, उसे ऊष्मीय अपघटन अभिक्रिया कहा जाता है। जैसे उदाहरण में है पोटेशियम क्लोरेट, तीर का निशान, उसके बाद से है potassium chloride plus oxygen gas. दूसरा समीकरण है मरकरिक ऑक्साइड, तीर के निशान मरकरी प्लस ऑक्सीजन गैस। जो तीर के ऊपर जो चिन्ह दिया गया वो गर्म करने अथवा ऊष्मा को व्यक्त करता है। अगला हेडिंग है विद्युत अपघटन अभिक्रिया। इस प्रकार की क्रिया किसी विद्युत अपघट्य के विलय विलयन या गलित अवस्था में विद्युत धारा प्रवाहित करने से होती है। उदाहरण H2O यानी जल। उसके बाद से ऊपर है अम्लीय विलयन में या विद्युत धारा में। उसके बाद से निर्माण हुआ है H two plus O two. दूसरा उदाहरण है NaCl यानी सोडियम क्लोराइड, तीर के ऊपर गलित अवस्था में, उसके नीचे धारा, उसमें तैयार हुआ Na plus C L two. अगला हेडिंग बढ़ेंगे हम लोग, उभय अपघटन। जिस रासायनिक अभिक्रिया में यौगिकों के आयनों या अवयवों की आपस में अदला बदली होकर नए यौगिक बनते हैं उसे उभय अपघटन अभिक्रिया कहते हैं। उदाहरण जैसे AgNO3 silver nitrate plus NaCl यानी सोडियम क्लोराइड, तीर का निशान, उसके बाद से AgCl यानी silver chloride plus NaNO3 sodium nitrate. ये अभिक्रियाएं मुख्यतः ऐसे दो यौगिकों के जलीय विलयनों के मिलाने से होती है। जिनमें से एक धनात्मक तथा एक ऋणात्मक आयन मिलकर कोई अविलेय यौगिक बनाते हैं जो अवक्षेप के रूप में विलयन से अलग हो जाता है। समीकरण में तीर का चिन्ह अवक्षेप को व्यक्त करता है। वैसे ही अगला हेडिंग है रासायनिक समीकरण। इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। किसी भी रासायनिक परिवर्तन में एक या एक से अधिक पदार्थ परस्पर क्रिया करके नए पदार्थ नए पदार्थ बनाते हैं। ऐसे परिवर्तन को गणितीय समीकरणों की भांति एक समीकरण से व्यक्त किया जाता है, व्यक्त किया जा सकता है। किसी रासायनिक परिवर्तन को व्यक्त करने वाले ऐसे समीकरण को रासायनिक समीकरण कहते हैं। जैसे अगला हेडिंग है, अभिक्रिया लिखने की विधि। अभिक्रिया करने वाले अभिकारक समीकरण के बराबर या चिन्ह के बाईं ओर तथा अभिक्रिया के फलस्वरूप बने परिणाम, परिणामी पदार्थ उत्पाद चिन्ह के दाईं ओर लिखे जाते हैं। धन चिन्ह यानी प्लस चिन्ह दो या दो से अधिक अभिकारकों के बीच लगाया जाता है तथा परिणामी पदार्थों के बीच भी इसका प्रयोग करते हैं। समीकरण के दोनों ओर प्रत्येक तत्व के प्रत्येक तत्व के परमाणुओं की संख्या समान कर ली जाती है, अर्थात समीकरण को संतुलित कर लिया जाता है। गैसों को सदैव अणु के रूप में लिखा जाता है, जैसे सी एल टू कामा करके है O two N two H two इत्यादि। अगला समीकरण N two plus H two, तीर का निशान उसके बाद से तैयार हुआ उत्पाद में एन एच थ्री। किसी भी समीकरण को उनके सभी रासायनिक समीकरण में अभिकारकों एवं उत्पादों में निम्नलिखित जानकारी है। जैसे एक नंबर है, अभिकारक तत्वों तथा यौगिकों के नाम एवं संगठन।
दूसरा, उत्पादों के नाम एवं संगठन। तीसरा, रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारकों तथा उत्पादों का द्रव्यमान, द्रव्यमानात्मक अनुपात। और चौथा है, अभिकारक गैसों तथा उत्पादित गैसों का आयतनात्मक अनुपात। फिर पुनः अगला हेडिंग, रासायनिक समीकरण की कमियाँ। रासायनिक समीकरण की कमियाँ से यह ज्ञात नहीं होता है कि अभिकारकों की ली गई तथा उत्पादों की उत्पन्न मात्राएँ क्या है। दूसरा, अभिक्रिया दाब एवं ताप की किन दशाओं में होती है। तीसरा, अभिक्रिया एवं एक द्वितीय है अथवा उत्क्रमणीय। फिर अगला टॉपिक चौथा नंबर है, अभिक्रिया में ऊर्जा अवशोषित होती है अथवा मुक्त। अगला हेडिंग, संतुलित रासायनिक समीकरण। रासायनिक अभिक्रियाओं में न तो परमाणु नष्ट होते हैं, न नए परमाणु बनते हैं और न ही एक तत्व के परमाणु किसी दूसरे तत्व का परमाणु बनता है। अतः रासायनिक समीकरण में उसके दोनों पक्षों में प्रत्येक तत्व तत्व के परमाणुओं की मात्रा समान होनी चाहिए, तभी वह रासायनिक समीकरण क्रिया को सही रूप में व्यक्त करता है। इस प्रकार के समीकरण को संतुलित समीकरण कहते हैं। उदाहरण, हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन, तीर का निशान एच टू ओ यानी जल का उत्पाद हुआ है। उपयुक्त समीकरण अभिक्रिया के अभिकारकों तथा उत्पाद को व्यक्त करता है, परंतु इसमें समीकरण के दोनों पक्षों में ऑक्सीजन परमाणुओं की संख्या समान नहीं है, अर्थात यह समीकरण संतुलित नहीं है। संतुलित करने पर इसका स्वरूप निम्नवत हो जाता है।
H two plus O two तीर का निशान एच टू ओ। अब अभिकारक हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दोनों को बराबर करने के, संतुलित करने के लिए उत्पाद के बराबर करना होगा हमको समीकरण अभिक्रिया को, अभिकारक को। तो हमने बैलेंस किया है। अगला हेडिंग, मंद अभिक्रियाएं। कुछ रासायनिक अभिक्रियाओं के पूरा होने में अधिक समय लगता है और जैसे लोहे की वस्तु पर ऑक्सीजन की क्रिया से जंग लगना, किसी लोहे की वस्तु के पूरी तरह जंग में परिवर्तित होने में अनेक वर्ष लग सकते हैं। ऐसी क्रियाओं को मंद अभिक्रियाएं कहते हैं। मंद अभिक्रियाओं में अभिकारकों का उत्पादों में परिवर्तन धीरे धीरे अर्थात अधिक समय में होता है। अगला हेडिंग, मंद अभिक्रिया का उदाहरण। सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four की उपस्थिति में ethyl alcohol C two H five O H acetic अम्ल C H three C double O H से क्रिया करके ethyl acetate C H three C double O C two H five और जल बनाता है। इस अभिक्रिया को पूर्ण होने में अनेक पूर्ण होने में अनेक मिनट लगते हैं, अतः यह एक मंद अभिक्रिया है। एग्जाम्पल में समझते हैं। एग्जाम्पल आपके सामने है। C H three C double O H plus C two H five O H, तीर का निशान ऊपर है सांद्र यानी H two S O four, फिर उत्पाद में है C H three C double O C two H five plus H two O. H two S O four को सल्फ्यूरिक अम्ल कहते हैं। C two H five O H ethyl alcohol, C H three C double O H acetic अम्ल, एच टू ओ जल और C H three C double O C two H five को एथिल एसीटेट अम्ल कहते हैं।
अगला हेडिंग है तीव्र अभिक्रियाएं। तीव्र अभिक्रियाएं अत्यंत कम समय में ही पूरी हो जाती है। अभिकारकों को मिलाने पर उनके पूरे होने का समय दस माइनस छः सेकेंड के कोटिमान का होता है। तीव्र अभिक्रियाएं मुख्यतः आयनों अथवा आयनिक यौगिकों के बीच होती है। उदाहरण, सिल्वर नाइट्रेट AgNO3 के विलयन को जब सोडियम क्लोराइड NaCl के विलयन में डालते हैं तो सिल्वर क्लोराइड AgCl का तत्काल सफ़ेद अवक्षेप बनता है। यह एक तात्क्षणिक अभिक्रिया है क्योंकि आयनों के बीच होती है। Example Ag plus NO three minus plus Na plus C L minus तीर का निशान A G C L plus N A पर सोडियम पर प्लस है, फिर एन ओ थ्री पर माइनस है। रासायनिक अभिक्रियाओं की गति को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक निम्न हैं, निम्नलिखित हैं। ताप, दाब, अभिक्रमकों की मात्राएं तथा उत्प्रेरकों की उपस्थिति अथवा अनुपस्थिति। कुछ अभिक्रियाएं नमी, प्रकाश आदि से भी प्रभावित होती है। तो दोस्त थैंक्स. इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, फॉलो करें।